हेलो दोस्तों, मेरा नाम है मनीष और आप देख रहे हैं wificlass, जहां आप सीखने वाले हैं कुछ नया। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे BA first year political science के पेपर सेकंड की। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी करे आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन पेपर Political Science के paper second Indian political thinker से है। पेपर में कुल आपको तीन घंटे का समय दिया जाएगा और मैक्सिमम मार्क्स का पेपर होगा हंड्रेड। पार्ट ए यानी खंड अ आपका बीस मार्क्स का है और नोट है आपका, सभी प्रश्न अनिवार्य हैं, प्रत्येक प्रश्न का उत्तर पचास शब्दों से अधिक ना हो, सभी प्रश्नों के अंक समान हैं। ठीक है, और खंड ब आपका पचास मार्क्स का आता है, जिसमें आपका नोट है, प्रत्येक इकाई से एक एक प्रश्न चुनते हुए कुल पाँच प्रश्न कीजिए, प्रत्येक प्रश्न का उत्तर दो सौ पचास शब्दों से अधिक ना हो, सभी प्रश्नों के अंक समान हैं। ठीक है, और खंड स आपका तीस मार्क्स का आता है और आपका नोट है इसके अंदर कि कोई दो प्रश्न कीजिए, प्रत्येक प्रश्न का उत्तर तीन सौ शब्दों से अधिक ना हो, सभी प्रश्नों के अंक समान हैं। ठीक है दोस्तों, खंड अ यहाँ से आपका स्टार्ट होता हुआ, जिसमें पहला क्वेश्चन है आपका ये यहाँ पर इकाई एक, एक से, मनु के अनुसार संप्रभुता का आधार क्या है। बी है आपका, कौटिल्य द्वारा अर्थशास्त्र में उल्लेखित न्यायालयों के नाम लिखिए। ठीक है, अब, अब है आपकी यूनिट सेकंड यानी इकाई दो। सी है आपका, राजा राम मोहन राय द्वारा प्रकाशित पत्रिकाएं कौन सी हैं। डी है आपका, विवेकानंद के दर्शन के स्रोत क्या हैं। अब है आपकी यूनिट थर्ड यानी इकाई तीसरी, जिसमें आपसे क्वेश्चन पूछ रखा है, गोपाल कृष्ण गोखले ने कब और कहां कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, तिलक द्वारा केसरी और मराठा पत्रिकाएं कौन सी भाषा में प्रकाशित की गई। अब है आपकी यूनिट फोर यानी इकाई चार, जिसमें आपसे क्वेश्चन पूछ रखा है, बी आर अंबेडकर ने कब और कहां बौद्ध धर्म को स्वीकार किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेहरू का मानवतावाद क्या था। ठीक है, अब है आपकी यूनिट फाइव यानी इकाई पाँच, जिसमें आपसे क्वेश्चन पूछ रखा है पहला, जयप्रकाश नारायण के अनुसार समाजवाद का उद्देश्य क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, आर एम लोहिया के अनुसार नव समाजवाद का आधार क्या है। अब आपका स्टार्ट होता है पार्ट बी यानी खंड ब, जिसमें आपकी यूनिट वन स्टार्ट है। यूनिट वन का सेकंड क्वेश्चन है आपका, कौटिल्य के सप्तांग के सिद्धांत को स्पष्ट कीजिए।
अथवा अथवा में क्वेश्चन आपसे पूछ रखा है, शुक्र द्वारा वर्णित राज्य के कार्य क्या हैं? ओके, अब आपकी स्टार्ट है यूनिट सेकंड यानी इकाई दो, और आपसे क्वेश्चन पूछ रखा है तीसरा, स्वामी दयानंद के राजनैतिक विचारों का परीक्षण कीजिए। और अथवा में क्वेश्चन आपसे पूछ रखा है, स्वामी विवे-, विवेकानंद के सामाजिक दर्शन का वर्णन कीजिए। ठीक है, इन दोनों में से कोई एक क्वेश्चन आपको करना है। अब आपके स्टार्ट है यूनिट थर्ड यानी इकाई तीसरी, जिसमें आपसे चौथा क्वेश्चन पूछ रखा है, तिलक के स्वराज सिद्धांत का वर्णन कीजिए। ठीक है, क्या पूछ, पूछ रखा है? तिलक के स्वराज सिद्धांत का वर्णन कीजिए। या अथवा में आपसे क्वेश्चन पूछ रखा है यहाँ पर, अहमद खां के अनुसार भारत में विद्रोह के कारणों को स्पष्ट कीजिए। अब आपकी स्टार्ट होती है यूनिट फोर यानी इकाई चार, जिसमें आपसे पांचवा क्वेश्चन पूछ रखा है, बी आर अंबेडकर के समाज को दिए योगदान का परीक्षण कीजिए। और अथवा में आपसे दूसरा क्वेश्चन पूछ रखा है, नेहरू के राष्ट्रवाद के विचारों को स्पष्ट कीजिए। अब है आपकी यूनिट फिफ्थ यानी इकाई पाँच, जिसमें आपसे क्वेश्चन पूछ रखा है, छठा क्वेश्चन पूछ रखा है, जयप्रकाश नारायण द्वारा वर्णित संपूर्ण क्रांति के सिद्धांत का परीक्षण कीजिए। और अथवा में आपसे पूछ रखा है क्वेश्चन कि राम मोहन लोहिया के राजनीतिक दर्शन का मूल्यांकन कीजिए। ठीक है, अब आपका स्टार्ट होता है पार्ट सी यानी खंड स, जिसमें आपसे इकाई फर्स्ट के अंतर्गत सातवां क्वेश्चन पूछ रखा है, मनु के विचारों की महत्ता को स्पष्ट कीजिए। ओके, अब आपकी स्टार्ट है यूनिट सेकंड यानी इकाई दूसरी, जिसमें आपसे आठवां क्वेश्चन पूछ रखा है कि राजा राम मोहन राय के समाज को दिए योगदान का वर्णन कीजिए। और ये नाइन्थ क्वेश्चन है आपका इकाई थर्ड के अंतर्गत। नाइन्थ क्वेश्चन है आपका, गोपाल कृष्ण गोखले के राजनैतिक विचारों का परीक्षण कीजिए। ठीक है, अब आपकी स्टार्ट होती है यूनिट फोर यानी इकाई चार, जिसमें आपसे दसवां क्वेश्चन पूछ रखा है, आधुनिक समय में महात्मा गांधी के विचारों की अपादेयता पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। ठीक है, अब आपकी स्टार्ट होती है यूनिट फाइव यानी इकाई पाँच, जिसमें आपसे ग्यारहवां और लास्ट क्वेश्चन पूछ रखा है, राजनैतिक दर्शन को एम एन रॉय के योगदान का परीक्षण कीजिए। सो फ्रेंड्स, यहीं पर आपका ये QUESTION PAPER समाप्त होता हुआ। आई होप फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आई है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप बीए के और क्वेश्चन पेपर की वीडियो देखना चाहते हैं तो उसके लिए हमने अलग-अलग वीडियो बना रखी है, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा। Thank you for watching.